हेलो फ्रेंज आपका स्वागत है आपका प्यार सा चैनल नोक्री एलर्ट पर आज के वीडियो में हम लोग डिसकस करेंगे most important dams and river in इंडिया जितने भी important dams है और वो जो river पे है उसके बारे में हम लोग डिसकस करेंगे और यह वीडियो आपके हर एक competitive exams के लिए important है जैसे कि group D, NTPC, UPSI और defense जो भी और अन्य state exams इतनी भी है उसके लिए एक वीडियो बहुत ही important है और वीडियो इस्टार्ट करने के पहले अगर आप इस चैनल पर नहीं हो तो प्लिस चैनल को सब्सकाइब करेगा बेल आइक उन को मिलते रहे तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं स्री नगर इस लोकेटेड ऑन दे बैंक ओफ विच रिवर स्री नगर है जो की कौन से बैंक के उपर में वह लोकेटेड है सो दा एंसर इज भी जेलम और वीच अब फोलोइंग रिवर इज उकाई डेंप लोकेटेड जो उकाई डेंप है वह कौन से रिवर पे लोकेटेड है सो दा करेक्ट एंसर इज ए टापती दा रंजित सागर डेंप इज ऑल्सो नोन एस थैंडेंप इस लोकेटेड ऑन विच वबर जो रंजित सागर डेंप उसको थैंडेंप भी बोला जाता है वह कौन से रिवर पे लोकेटेड है सो दा करेक्ट एंसर इस सी रवी रिवर which of the following them is also known as maharana-pratap-sagar कौन से देम को maharana-pratap-sagar देम भी कहा जाता है so the answer is A. Pongh देम Pongh देम को आपका maharana-pratap-sagar देम कहा जाता है next question राइगात देम is situated on which river जो राइगात देम पह है वो कौन से रिवर के उपर रोकेटेद है so the answer is D. Betua river next question which of the following river is गांधी सागर देम देम है वो कौन से रिवर के उपर लोकेटेद है so the correct answer is A. Chambal river next question which of the following river is दा बर्खा नंगल देम देम है वो कौन से रिवर के उपर लोकेटेद है so the correct answer is B. सतलूज जो बर्खा नंगल देम है वो आपके सतलूज रिवर के उपर में लोकेटेद है next question which of the following cities is located on the bank of the river सर्यू जो river है सर्यू उसके उपर में कौन से cities लोकेटेद है so the correct answer is C. आयोध्या आयोध्या है जो कि आपके सुर्यू रिवर के उपर में बैंक के उपर लोकेटेद है next question और which of the following river the नारायान सेटू है जो नारायान सेटू है जो कौन से रिवर के उपर विल्ट हुआ है so the correct answer is A. ब्रमोपुत्र रिवर ये ब्रमोपुत्र के उपर में नारायान सेटू बिल्ट हुआ है next question और यह जहकी असाम में है which of the following hydroelectric project construct on the river Krishna जो रिवर कृष्णा है उसके कौन सा hydroelectric project construct हुआ है so the correct answer is C. अलमाती देम अलमाती देम वह जो की आपके hydroelectric project है वह आपके कृष्णा रुबर के उपर में लोकेटेद है next question which of the which is the first multipurpose river valley located on of the independent india the independent india के समय पहला multipurpose river valley कौन सा था so the correct answer is B. दामोदा वेली प्रोजेक्ट next question which among the following is the highest gravity damp in world इन में से कौन सा damp है जो की सबसे highest gravity वाला damp है world में so the correct answer is A. बर्खा damp जो बर्खा damp है वह आपके सबसे highest gravity वाली damp है world में next question which among the following is the longest damp in the world इन में से कौन सा damp है जो की सबसे longest damp है world का so the correct answer is A. हिराकुन damp है आपके world के longest damp है next question idu की arch damp is situated on which among the following river जो idu की arch damp है वह कौन से रिवर के उपर located है so the correct answer is D. पेडियार रिवर पेडियार रिवर के उपर आपके idu की arch damp सिट्वेटेद है next question which among the following river is also known as दक्चिंग गंगा कौन से रिवर को भी दक्चिंग गंगा के नाम से जाना जाता है so the correct answer is A. गोदावरी रिवर next question which river in India cross the topic of cancer twice कौन से रिवर है इंडिया के जो की topic of cancer को दो बार क्रोस करता है so the correct answer is A. माही रिवर माही रिवर है जो की topic of cancer को दो बार क्रोस करता है और वह इंडिया का रिवर है next question which river has the largest basin in India कौन से रिवर है जो के सबसे लार्जेस बैसीन है इंडिया में so the correct answer is C. गंगा रिवर next question which river is also known as Soro of Bihar कौन से रिवर को Soro of Bihar के नाम से जाना जाता है so the correct answer is B. कोसी रिवर को Soro of Bihar के नाम से जाना जाता है और यह अभी आपके NTP से एक्जाउंस में पूछे भी गये थे next question which among the following river Ajmer is situated जो Ajmer city है वो कौन से रिवर के उपर situated है so the correct answer is A. Looni river Looni river के उपर Ajmer city situated है next question which river is also known as Soro of Bengal होन से रिवर को Soro of Bengal के नाम से भी जाना जाता है so the correct answer is D. Damoda river Damoda river को Soro of Bengal के नाम से भी जाना जाता है next question तो आज के वीडियो में बस इतने ही अगर आपको वीडियो अच्छा लगाओ तो प्लीज वीडियो को लाइक करेगा चैनल को सब्सक्राइब करेगा ताकि हमारा वीडियो का नोटिफिक्शन आपको मिलते रहे थैंक यू फो वाचिंग वीडियो अनोटिफिक्शन आपको